दोस्तों नमस्कार। 30 अगस्त सन 2022 मैं कर्नल अजय आपसे मुखातिब होता हूँ। आज भारतीय शेयर बाजार में आगे क्या संभावना है, इसके ऊपर विशेष चर्चा लेके जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों शेयर बाजार एक ऐसा ज़बरदस्त खेल है कि जब निवेशकों को लगता है कि हमें अब कुछ समझ आने लगा है, उसी समय शेयर बाजार दे देता है बड़ा झटका। financial astrology बहुत अहम रोल अदा करती है मार्केट को समझने में। विश्व की सबसे पुरानी पद्धति एनालिसिस की, विश्व की सबसे टेस्टेड पद्धति इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस यानी financial astrology. दोस्तों आज केतु तुला राशि में है, शनि मकर राशि में, शुक्र कर्क राशि में और सूर्य अपनी स्वयं की राशि यानी सिंह राशि में है। चंद्रमा और बुध कन्या राशि में है, देवगुरु बृहस्पति मीन राशि में है, राहु केतु से समसप्तक होकर मेष राशि में विराजमान है और मंगल वृषभ राशि में है। गौरतलब है शनि और गुरु वक्रावस्था में, राहु और केतु हमेशा वक्र रहते हैं, यानी 9 में से 4 ग्रह आज वक्री हैं। तो दोस्तों कुछ इशारा कर रहे हैं कि अगले 10 से 15 दिन, एक महीना क्या होने वाला है। तो दोस्तों financial astrology के माध्यम से चाहे एग्रो कमोडिटीज़ हों, चाहे बेस मेटल्स हों, स्टील हो, सोना चांदी हो, इनकी सटीक विश्लेषण करना हमेशा से ही एक रहस्यमय रहा है। लेकिन financial astrology हमेशा एक कदम आगे बढ़ के अग्रिम विश्लेषण अनुमान आप तक पहुंचाती है। दोस्तों आप इस शो को देखने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप हमारा डिस्क्लेमर्स भी ध्यान से पढ़ लें। तो दोस्तों आज हम चर्चा कर रहे हैं क्या होने की संभावना है। सरकारी क्षेत्र की कंपनियां भारतीय शेयर बाजार में अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो यानी बैंकिंग व्यवस्था में, या फिर ऑटोमोबाइल में मारुति हो, या फिर डिफेंस के अंदर या कैपिटल गुड्स के अंदर बेल हो या बीईएल हो। तो दोस्तों आने वाले कुछ सप्ताह में नज़र रखी जा सकती है हिंदुस्तान कॉपर पर, नज़र रखी जा सकती है भेल पर, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, नज़र रखी जाती है, न, न, नज़र रखी जा सकती है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड पर, नज़र रखी जा सकती है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर, और नज़र रखी जा सकती है मारुति सुजुकी लिमिटेड पर। तो दोस्तों आज की तारीख नोट कीजिए, अगले एक महीने बाद फिर हम आपसे चर्चा करेंगे क्या हुआ इसका लेखा जोखा लेकर। लेकिन याद रखिएगा, जब किसी के पास कोई जवाब नहीं होता है तो आशा की किरण financial astrology हमेशा देती है। दोस्तों, आप हमारी website Tushar global service dot com पर भी विजिट करना बिल्कुल ना भूलें। All the very best, good luck, happy trading.